Hello everyone, welcome to SS Education आज हम लोग Current Affairs की सीरीज में करेंगे Quiz No.6 आप सभी की बहुत ज़्यादा डेमांड आ रही थी कि इसमें Number of Quotions को भढ़ाया जाए तो अब मैंने 30 Quotions की जगे 40 Quotions कर दिया है 40 Quotions से ज़्यादा मैं नहीं कर पाऊंगी क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए अब 40 Quotions की ये सीरीज रहेगी IVPS में भी जो GK सेक्षन है वो 40 Marks का ही आता है और 40 Quotions ही आता है तो अब ये Current Affairs की सीरीज भी 40 Quotions की रहेगी अगर आप लोगों को ये Lectures अच्छे लग रहे हूं तो लाइक कर दीजिए और प्लीज सब्सक्राइब भी कर दीजिए मेरे चैनल को ताकि मुझे भी और मुझे और मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूं तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं तो मारा फॉस्ट कोईशन है तो कौन सा इंडिया का पहला बैंक बना है जिसने आईरिस अथेंटिकेशन को लागू कर दिया है तो इसका आंसर है Option No.3 Access Bank Access Bank ने ये लागू किया है अब देखिए इसमें होगा क्या कि Access Bank ने Micro ATM Tablets बनाए है उन Tablets का जो कैमरा होगा वो हमारी आईरिस को स्कैन करेगा और वो आईरिस को स्कैन करने के बाद इसका अथेंटिकेशन करेगा UIDAI UIDAI जब इसका अथेंटिकेशन कर लेगा तो आपका जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेस्फुल हो जाएगा तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना सबसे पहले Micro ATM Tablets में अपना अधार नंबर डालना है और उसके बाद अपनी आईरिस को स्कैन करना है तो ये इंडिया में सबसे पहले किया है एक्सेस बैंक ने Next question Which cricket team has won the 57th edition of Duleep Trophy 2018 कौन सी cricket team ने Duleep Trophy 2018 को जीता है तो इसका आंसर है Option No.2 India Blue India Blue ने India Red को हराया था और Finals में India Blue जीती थी अब आपको इसमें एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि जो Duleep Trophy आप सैसे भी पूछ सकते हैं कि Duleep Trophy जो है वो कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है तो Duleep Trophy किस से रिलेटेड है Cricket से Next question Which of the following cities is the venue of the 4th edition of World Summit on Accreditation W.O.S.A. 2018 इसका आंसर है Option No.1 New Delhi इसकी theme पे आपको ध्यान रखनी है इसकी theme है Challenges and Opportunities in Outcome Based Accreditation Which Indian sports person has been officially named as the sports ambassador of Assam कौन से sports person को sports ambassador बना दिया है Assam का तो इसका आंसर है Option No.4 Hima Das Hima Das को आप सब लोग जानते ही होंगे इनको एक और नाम से जाना जाता है वो है Dhing Express धिंग एक टाउन है Assam के अंदर और Hima Das के बारे में आपको एक दो चीज़े और ध्यान रखनी है वो यह है कि जो IAAF Under 20 Championship हुई थी उसमें Hima Das पहली विमेन बनी है जन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इंडिया से पहली विमेन है यह ठीक है और इन्होंने जीता है 400 मीटर रेस इवेंट में IAAF का मतलब है International Association of Athletics Federation ठीक है और IAAF Under 20 Championship हुई काँ पर थी यह हुई थी Temper फिनलेंड में तो यह सारी चीज़े आपको धिहान रखनी है ठीक है और हीमादास ने एशियाड में भी 400 मीटर रेस के अंदर सिल्वर जीता है Next question Which Indian women writer has authored a new novel The Rule Breakers The Rule Breakers जो novel है वो कौन सी Indian writer ने लिखी है तो इसका आंसर है Option No.2 Preeti Shinoje Next question Sarlah Puraskar Award 2018 Sarlah Puraskar Award जो है कौन से एक Odia Poet है जिनको मिलेगा तो इसका आंसर है Option No.2 Shatrugna Pandava इनको किसके लिए मिलेगा इनकी जो राइटिंग है वो है Mishra Drupad उसके लिए इनको मिलेगा Sarlah Puraskar तो आपको यह भी धियान रखना है कि यह एक Odia Poet है और इनको मिलेगा Sarlah Puraskar और इनकी जो Poetry Collection है वो क्या है Mishra Drupad Next question Which Indian Economist has been conferred honoris causa by the University of Engineering and Management in Kolkata तो honoris causa कौन से एक Indian Economist को दिया है तो इसका आंसर है Option No.3 Bibek Devroy Bibek Devroy जो है वो Chairman है Economic Advisory Council to the Prime Minister तो PM को जो Economic Advisory Council है जो उनको एडवाइस करती है Economic Solutions के लिए तो उसके Chairman है Bibek Devroy और यह एक Member भी है Niti Aayok के जो जोन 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 पॉंच जोन जोन सम्मेट Cam reiter Day of the World's Indigenous Peoples 2018 का International Day जो है World Indigenous Peoples उसकी थीम क्या थी तो इसकी थीम है Indigenous Peoples Migration and Movement Indigenous Peoples का मतलब Indigenous का मतलब होता है Native जो कि बहां के रहने वाले लोग है ठीक है और यह जो International Day है यह मनाया कब जाता है यह मनाया जाता है 9th August को और इसकी थीम थी Indigenous Peoples Migration and Movement Next Question Which of the following has become the first Defence PSU to be activated on the Trades Platform अब देखो सबसे पहले तो Trades का मतलब क्या है Trades है Trade Receivable Discounting System अब यह जो Trades Platform है यह MSME के लिए बनाया गया है इससे उनका जो Finance है वो Boost हो और इनको Finance करता कौन है Banks है, NBFC है और दूसरे Financial Institutions है तो इस Trades Platform के अंदर कौन से एक Defence PSU को भी अब शामिल कर लिया गया है तो उसका अंसर है Option No.4 Garden, Reach, Shipbuilders and Engineers तो यह Defence PSU भी अब Trades Platform के अंदर एक बायर हो जाएंगे तो important question है इसको आप ध्यान रखना ठीक है Next question Who has been appointed as the new chairperson of the National Commission for Women National Commission for Women के new chairperson किसको appoint किया गया है तो इसका अंसर है Option No.4, Rekha Sharma Next question Recently Justice Gita Mittal has been sworn in as the chief justice of which of the following high courts Gita Mittal को कौन सी state के high court का chief justice बनाया गया है तो इसका अंसर है Option No.2, Jammu and Kashmir यह अभी Jammu and Kashmir high court की chief justice बनी है और यह पहली woman है जिनको chief justice बनाया गया Jammu and Kashmir के high court का Next question What is the venue of the ICC Women's World T20 2018 ICC Women's World T20 जो होगा 2018 में वो कहां पर होगा तो इसका अंसर है Option No.3, West Indies यह West Indies में होने वाल है तो यह 2018 का इवेंट है तो आप इसको ध्यान रखना Next question The 10th Biennial International Exhibition and Conference India Camp 2018 was held in which city तो India Camp 2018 जो कौन से सिटी में होई है तो इसका अंसर है Option No.1, Mumbai Mostly Conferences जो होती है वो New Delhi में होती है लेकिन India Camp जो है वो होई है Mumbai के अंदर Next question What is the India's rank in Visa's 2018 Government E-Payment Adoption Ranking Year जो ranking है Government E-Payment Adoption Ranking उसमें इंडिया की कौन सी rank है तो इसका अंसर है Option No.2, 28th इंडिया की जो rank है वो 73 कंट्री में आई है 73 कंट्री में इंडिया है 28th नंबर पर और जो 1st है वो है नॉर्वेय और आपको एक और धान रखना है कि यह जो इंडेक्स है यह E-I-U मतलब Economic Intelligence Unit की Global Index है ठीक है तो यह E-I-U की Global Index है Who has been appointed the Chief Statistician of India Chief Statistician of India किसका पॉइंट किया गया है तो इसका अंसर है Option No.3, Praveen Shrivastav Next Question India's first Methanol Cooking Fuel Program has launched in which state India का पहला Methanol Cooking Fuel Program जो है वो कौनसी स्टेट में लाँच हुआ है तो इसका अंसर है Option No.1, Assam तो इसमें आपको नामसी पता पढ़ रहा होगा कि इसमें आप मेथनोल को यूज करेंगे अज़ा कुकिंग फ्यूल और इसको प्रमोर्ट किया है तो इसका चेर्मन किसको पॉइंट किया गया है तो इसका अंसर है Option No.4, Vikram Limayay Vikram Limayay जो है वो MD और CEO है National Stock Exchange के तो अब इनको डिरेक्टरी बना दिया है World Federation of Exchanges का ठीक है Next Question The next Commonwealth Games 2022 Will be held in which country The next Commonwealth Games 2022 Will be held in which country तो इसका अंसर है Option No.3, England England में, Birmingham में अभी जो 2018 के Commonwealth Games थे वो कहा हुए थे? Gold Coast, Australia और इसमें जो इंडिया की रैंक थी वो आई थी 3rd और इंडिया ने कितने मेडल जीते थे? 66 और एक और इंपोर्टेंट चीज जो आपको इस से ध्यान रखनी है जो 2022 के Commonwealth Games होंगे उसमें शूटिंग को एक्स्क्लूड कर दिया है तो इंडिया के लिए यह बहुत बड़ा नुक्सान है कि शूटिंग में इंडिया काफी मैडल जीतता है 2022 के Commonwealth Games में शूटिंग नहीं होगी नेक्स्ट कोईशन किसका सामना करने के लिए लेफ्ट विंग एक्स्ट्रेमिजम का तो इसका अंसर है Option No.4 उडिशय और अंधरप्रदेश और अंधरप्रदेश की जो बॉर्डर एरिया वहाँ पर जो मायोस्त है वह एक तरीके से बहुत जादा नुसंस्ट्रेट करते हैं उन्ही से लेफ्ट विंग एक्स्ट्रेमिजम से डील करने के लिए और उनका सामना करने के लिए अब इन दोनों स्टेट्स की जो पुलीस है वह साथ में काम करेगी और जॉइंट ऑपरेशन रिलीस करेगी What is the current repo rate as per RBI's 4th bimonthly monetary policy statement for 2018 or 2019 तो RBI का जो भी 4th bimonthly monetary policy statement था उसमें उन्होंने repo rate को अब कितना कर दिया है तो इसका answer है option no.3 6.5 जो reverse repo rate है वह हो गई है 6.25 और marginal standing facility और bank rate है यह दोनों है 6.75 CRR है 4% और SLR है 19.5% तो यह सारी values आपको ध्यान होनी चाहिए Next question The Tatkal Seva for property registration is a proposed initiative of which state government Tatkal Seva जो property registration scheme है वह कौनसे state government ने release के रही है तो इसका answer है option no.1 Punjab Next question Which Indian author has won the Hindu playwright award 2018 कौनसे Indian author ने Hindu playwright award 2018 को जीता है तो इसका answer है option no.4 for any Z इनको यह जो award मिला है यह मिला है इनके play में play के लिए जो है Untitled Next question India's first all women special weapons and tactics SWAT team for anti-terrorist operations has been inducted in which state or UT police तो इंडिया की पहली all women special weapons and tactics team जो है जो एंटी-terrorist operation के लिए बनाई गई है वह कौन सी state या फिर union territory के police में शामिल की गई है तो इसका answer है option no.2 धैले police अब यह जो SWAT team है यह 36 women commandos की team है और इनको बहुत ही rigorously 15 months के लिए train किया गया है और independence day जो भी हुआ था उसके दिन इनको red fort और India gate पे तहनाद किया गया था Next question What is the theme of the 2018 International Youth Day International Youth Day 2018 की theme क्या थी इसका answer है option no.2 safe spaces for youth तो International Youth Day बनाया कब जाता है 12th August को और इसकी theme थी safe spaces for youth Next question V.S. Naipaul who passed away recently was associated with which field V.S. Naipaul जो जिनका अभी अभी निधन हो गया था वो कौन सी field से थे तो इसका answer है option no.4 author यह एक author थे यह एक बहुत ही noted author थे और इनको Nobel Prize मिल चुका है literature के अंदर तो यह question आपके लिए important है आप ध्यान रखना Next question What is the theme of the 9th edition of Vibrant Gujarat Global Summit 2019 Vibrant Gujarat Global Summit 2019 की theme क्या है इसका answer है option no.4 shaping of a new India Next question which Indian authority has launched the RUKO initiative recently RUKO initiative है क्या RUKO का मतलब है Repurpose Used Cooking Oil Repurpose Used Cooking Oil इसका मतलब आप नाम से ही समझ गए होंगे कि जो भी cooking oil हम use करते हैं उसको फिर से repurpose करना है मतलब उस cooking oil को यह लोग convert करेंगे बायो डीजल में और उसको use करेंगे तो यह जो initiative है यह कौनसी Indian authority ने लिया है इसका answer है option no.1 Food Safety and Standards Authority of India FSSAI Next question which state government has recently launched the Nirman Kusum program Nirman Kusum program कौनसे state government ने launch किया है इसका answer है option no.2 Odisha यह Odisha की state government ने launch किया है इसमें क्या होगा कि जो भी construction workers है उनके बच्चों को technical education के लिए support किया जाएगा और financial assistance दी जाएगी तो Odisha की CM कौन है Naveen Patnaik Next question The Indo-Japan bilateral maritime exercise GMAX has started at which of the following cities India और Japan की बीच में जो bilateral maritime exercise है GMAX 18 वो कहां पर हुई है तो इसका answer है option no.3 Vishakapatnam Vishakapatnam Andhra Pradesh तो यह Andhra Pradesh में होई है यह आप ध्यान रखना यह भी ध्यान रखना कि GMAX किसके बीच की exercise है इंडिया और जपान की बीच की Andhra Pradesh की CM कौन है वो है Ajit Doval Next question Which state government has recently launched The Sashakt Kisaan Yojna and Krishya Samu Yojna कौनसी state government ने Sashakt Kisaan Yojna और Krishya Samu Yojna को launch किया है तो इसका answer है Option no.1 Arunachal Pradesh तो Arunachal Pradesh की government ने इसको launch किया है यह farmers को support करने की एक scheme है जिसमें उनकी income को भी डबल किया जाएगा Next question India's longest rail come road bridge Bogeybill will come up over which river इंडिया का longest जो combined rail or road bridge Bogeybill वो कौनसी river के उपर बन रहा है तो इसका answer है Option no.3 Brahmaputra तो Brahmaputra river के उपर यह बन रहा है Next question Where is Daraa National Park? Daraa National Park कहां पर है? Daraa National Park है Rajasthan के अंदर Next question Who will represent India at the 67th Miss Universe 2018 pageant in Bangkok? जो Miss Universe 2018 होगा इस उसमें India को कौन represent करेगा? तो इसका answer है Option no.1 Neha Chodasama Next question Which of the following cities is the venue of the regional conference on good governance with focus on aspirational district? तो good governance जो conference है वो कौन सी city में होगी? तो इसका answer है Option no.4 Bhopal, Madhya Pradesh Next question Who has created history by becoming the first Indian to win a medal in IAAF Continental Cup? तो IAAF Continental Cup में कौन से एक Indian है जिन्होंने medal जीता है और ये history बन गई है क्योंकि आज तक IAAF Continental Cup में किसी भी Indian प्लेयर ने medal नहीं जीता था तो इसका answer है Option no.1 अर्पिंदर सिंग तो अर्पिंदर सिंग ने इसमें जीता है bronze इन्होंने जो एशियाड हुए थे हमारे Jakarta Asian Games उसमें भी gold medal जीता था ट्रिपल जंप के अंदर ठीक है अब एक चीज़ आपको यहाँ पर confuse कर सकती है मैंने आपको जब हीमादास वाला question बताया था उसमें आपको बताया था कि IAAF Under 20 Championship जो है उसमें हीमादास ने medal जीता है तो यह जो championship है यह कहां हुई थी टैंपर, Finland में और IAAF का Continental Cup जो है जिसमें अरपिंदर सिंग ने medal जीता है वो कहां हुआ है वो हुआ है ओस्ट्रावा Czech Republic ठीक है तो आप इन दोनों चीज़ों में confuse मत होना यह दोनों अलग-अलग event थे और उनको आप ध्यान से याद कर लीजिए Next question What was the theme of the 2018 International Literacy Day International Literacy Day की theme क्या थी इसका answer है Option no.2 Literacy and Skills Development International Literacy Day बनाया कब जाता है यह मनाया जाता है 8th September को तो यह थे आज की 40 questions I hope आपको आपको अच्छा lecture पसंद आया होगा अगर आपको अच्छा लगा हो तो ऐसे मुझे support करते रहिए और like करते रहिए वीडियो को और मैं कल आपके लिए लेकर आँगे quiz no.7 तो आज के लिए इतना ही Thank you so much for watching